हेलो एंड वेलकम दोस्तों, welcome back to the another video. Guys, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बच्चों में इस्तेमाल की जाने वाली सभी प्रकार की दवाइयों के बारे में। दोस्तों, इसमें हम बच्चों के बुखार तथा दर्द, बच्चों के स्टोमच पेन यानी पेट में दर्द तथा बच्चों में एलर्जी से संबंधित तथा अन्य ऐसे कई और महत्वपूर्ण बीमारियों के बारे में हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। दोस्तों, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखें, जिससे आप सभी को संपूर्ण जानकारी मिल सके तथा आप घर पर ही अपने बच्चों के बीमारी के संबंधित थोड़ी बहुत जानकारी इकट्ठी कर सके। तो चलिए वीडियो को बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, हमारे लिस्ट में जो पहली कैटेगरी है वो है फीवर एंड पेन की, यानी दोस्तों बुखार और दर्द में कौन सी सिरप इस्तेमाल की जाती है इसके बारे में जानते हैं। फ्रेंड, हमारे लिस्ट में जो पहली मेडिसिन है वो है आइबुप्रोफेन सिरप। दोस्तों, अब इसके इस्तेमाल के बारे में जान लेते हैं। तो ये फीवर, पेन तथा इन्फ्लामेशन में इस सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। यानी दोस्तों, जब भी बच्चों में बुखार आए, दर्द हो या फिर किसी प्रकार का इन्फ्लामेशन हो जाए तो उस कंडीशन में आप आइबुप्रोफेन सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके डोज के बारे में बात करें फ्रेंड, तो एक साल से लेकर पाँच साल तक के बच्चों में ये पाँच एम एल टी डी एस यानी पाँच एम एल दिन में तीन बार देना होता है तथा यही डोज पाँच साल से लेकर दस साल के बच्चों में दस एम एल टी डी एस हो जाता है। यानी दोस्तों, दस एम एल दिन में तीन बार देने पे बच्चों में किसी भी प्रकार का बुखार तथा दर्द होता है तो बहुत ही आसानी से ठीक किया जा सकता है। दोस्तों, जो नेक्स्ट है हमारे पास वो है मेफेनामिक एसिड सिरप। दोस्तों, यह मार्केट में आपको मेफ्टाल पी के नाम से आसानी से उपलब्ध हो सकती है। दोस्तों, इसके यूजेस के बारे में बात करें तो इसका इस्तेमाल आप हाई फीवर यानी दोस्तों तेज़ बुखार, जब आपको नॉर्मल पैरासीटामोल सिरप देने से भी बुखार ना उतरता हो तो उस कंडीशन में आप मेफेनामिक एसिड की तरफ जा सकते हैं। इसका रिस्पॉन्स बच्चों के फीवर में बहुत ही अच्छा काम करता है। दोस्तों, साथ ही साथ जब बच्चों में बहुत ज़्यादा पेन हो या बच्चा आपका अचानक से रोने लगे तो उस कंडीशन में आप मेफेनामिक एसिड की तरफ रुख जरूर कर सकते हैं। डोज के बारे में बात करें दोस्तों तो छः महीने से लगाकर बारह महीने तक के बच्चों को ये सिरप ढाई एम एल टी डी एस यानी ढाई एम एल दिन में तीन बार दिया जाता है तथा एक साल से लेकर दस साल के बच्चों में पाँच एम एल टी डी एस यानी पाँच एम एल दिन में तीन बार दे सकते हैं।
हमारे लिस्ट में बच्चों के फीवर तथा पेन के लिए एक और भी सिरप है दोस्तों, जो कि बहुत ही प्रसिद्ध सिरप है, जिसका नाम कालपाल 120 mg है। दोस्तों, इसके जो कॉम्पोजिशन पाया जाता है वो होता है पैरासीटामोल सिरप। दोस्तों, इसका भी इस्तेमाल आप हाई फीवर तथा दर्द में कर सकते हैं। बच्चों को जब भी बहुत ज़्यादा तेज़ बुखार हो या फिर फीवर्स होने के साथ साथ आपका बच्चा बहुत ज़्यादा रो रहा हो, जिसके उसके बॉडी में बहुत ज़्यादा पेन हो रहा हो, तो उस जगह पे आप कालपाल 120 mg syrup का इस्तेमाल अपने बच्चों में कर सकते हैं। दोस्तों, डोज के बारे में बात करें तो छः महीने से लेकर बारह महीने तक के बच्चों को ढाई एम एल टी डी एस तथा एक साल से लेकर दस साल के बच्चों को पाँच एम एल टी डी एस के रूप में दिया जाता है। फ्रेंड, अब बढ़ते हैं बच्चों में होने वाली एलर्जी की तरफ, यानी दोस्तों अब एंटी एलर्जी सिरप के बारे में जान लेते हैं। फ्रेंड, हमारे लिस्ट में एंटी एलर्जी में जो पहला सिरप है वो है लीसेड। फ्रेंड, लीसेड सिरप लीफोर्ड कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। अब इसके इस्तेमाल के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों, इसका इस्तेमाल आप कहाँ कर सकते हैं? फ्रेंड, जब बच्चों को इचिंग होने लगे, रैशेस हो जाए, स्नीजिंग या इंसेक्ट बाइट, यानी दोस्तों जब बच्चों में खुजली होने लगे, बच्चों के शरीर पे लाल लाल चकत्ते बनने लगे, या फिर बच्चों को बहुत ज़्यादा छींक आने लगे, या फिर बच्चों में किसी भी प्रकार का कीड़ा काट लेता है जिससे बच्चों को एलर्जी हो जाती है, तो उस जगह पे आप लिसेट सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्रेंड, इसके अगर डोज के बारे में बात करें तो इसका डोज एक साल से लेकर दस साल के बच्चों में पाँच एम एल बी डी यानी दिन में दो बार तक देना होता है और इसका इस्तेमाल आप पाँच दिन तक लगातार कर सकते हैं। फ्रेंड, हमारे लिस्ट में जो एंटी एलर्जी मेडिसिन की नेक्स्ट मेडिसिन है वो है दोस्तों फेनिरामाइन मेलिएट, जो कि इसका प्रसिद्ध ब्रांड एविल है। दोस्तों, मार्केट में आपको बहुत ही आसानी से उपलब्ध हो जाएगा। फ्रेंड, इसका भी इस्तेमाल आप बच्चों में खुजली होने पर, लाल चकत्ते बन जाने पर, या फिर अगर आपने बच्चों को कोई मेडिसिन खिलाया है जिससे उन्हें एलर्जी हो गई हो, तो उस एलर्जी को दूर करने के लिए भी आप इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। तथा साथ ही यह बच्चों में छोटे मोटे कीड़े मकोड़े काटने से जो एलर्जी हो जाती है, उस कंडीशन में भी आप इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। डोज के बारे में बात करें दोस्तों तो पाँच एम एल ओ डी यानी दोस्तों इसे पाँच एम एल दिन में एक बार देना होता है और इसे तीन दिन तक देना होता है। हमारे लिस्ट के एंटी एलर्जिक में जो नेक्स्ट सिरप है दोस्तों वह है Solvin cold syrup. दोस्तों, अगर इसके कॉम्पोजिशन के बारे में बात करें यानी इसमें क्या पाया जाता है, तो इसमें सबसे पहले आपको पैरासीटामोल तथा सेकंड है वो क्लोरफेनिरामाइन मैलिएट देखने को मिल जाता है। और इसके इस्तेमाल के बारे में बात करें कि इसका इस्तेमाल कब करना चाहिए, तो अगर बच्चों में कफ एंड कोल्ड हुआ हो यानी सर्दी और जुकाम हुआ हो, या फिर उसकी नाक बहती हो तो उस कंडीशन में आप सॉल्विन कोल्ड का सिरप का इस्तेमाल अपने बच्चों में करवा सकते हैं। दोस्तों, डोज के बारे में बात करें तो तीन महीने से लेकर छः महीने तक के बच्चों को आप डेढ़ एम एल बी डी यानी डेढ़ एम एल दिन में दो बार तथा छः महीने से लेकर बारह महीने तक के बच्चों को ढाई एम एल बी डी एंड एक साल से लेकर दस साल के बच्चे को पाँच एम एल बी डी यानी पाँच एम एल दिन में दो बार देना होता है, जिससे बच्चों में सर्दी जुकाम तथा बहती हुई नाक से छुटकारा मिल सकता है। और हमारी लिस्ट में जो नेक्स्ट मेडिसिन है दोस्तों, वह है मोंटेक एलसी। दोस्तों, ये सिरप सभी सिरपों में से सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव वर्क करती है। अगर आपको सॉल्विन कोल्ड, फेनिरामाइन मेलिएट या फिर एविल जैसे सिरप से आराम ना मिले तो उस कंडीशन में आप मोंटेक एलसी सिरप की तरफ़ रुख कर सकते हैं। दोस्तों, इसके कंपोजिशन के बारे में बात करें तो इसमें आपको मोंटेलुकास्ट सोडियम तथा लीवोसिट्रिजिन कॉम्बिनेशन का सॉल्ट देखने को मिल जाता है। फ्रेंड, इसके इस्तेमाल के बारे में बात करें तो ये आप एलर्जी, कफ एंड कोल्ड तथा रनिंग नोज़ में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और दोस्तों, डोज के बारे में बात करें तो ये एक साल से लेके दो साल के बच्चे को तीन एम एल बी डी तथा दो साल से लेके दस साल के बच्चों को आप पाँच एम एल बी डी यानी दिन में दो बार इस सिरप का इस्तेमाल करवा सकते हैं। दोस्तों बढ़ते हैं अब हम बच्चों के सिरप की नेक्स्ट कैटेगरी यानी दोस्तों एंटी इमेटिक्स मेडिसिन की तरफ़। यानी दोस्तों जब आपका बच्चा उल्टी करता हो या बहुत ज़्यादा दूध पीने पे भी उल्टी होने हो, होने लगती है बच्चों को तो उस कंडीशन में आप कौन सी सिरप देंगे, आइए इसके बारे में हम विस्तार से जान लेते हैं। दोस्तों हमारे लिस्ट में जो फर्स्ट मेडिसिन है एंटी इमेटिक में, वह है दोस्तों ओंडेम सिरप। फ्रेंड, ये एल्केम कंपनी के द्वारा बनाया जाने वाला सिरप होता है। इसका जो कॉम्पोजिशन होता है, जैसा कि आप सभी देख पा रहे हैं, इसमें ऑन्डेस्ट्रॉन नामक एक सॉल्ट पाया जाता है। अब इसका इस्तेमाल कैसे करना और कहाँ करना है, तो दोस्तों जब बच्चों को उल्टी होती है तो उस कंडीशन में आप इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। डोज के बारे में बात करें दोस्तों तो छः महीने से लेकर बारह महीने तक के बच्चों को ढाई एम एल बी डी तथा एक साल से लेकर पाँच साल के बच्चे को ढाई पाँच एम एल दिन में दो बार दिया जाता है। आ, दोस्तों इसी कैटेगरी की जो हमारे पास नेक्स्ट सिरप है, आपके पास ऑप्शन है, अगर ओंडेम नहीं है तो आप वोमिकाइंड दे सकते हैं। दोस्तों वोमिकाइंड मैनकाइंड कंपनी के द्वारा बनाई जाने वाली बहुत ही फेमस सिरप होती है। इसके कॉम्पोजिशन में भी आपको ओंडेस्ट्रॉन देखने को मिल जाता है। इसका भी इस्तेमाल दोस्तों आपको उल्टी में करना होता है। डोज के बारे में बात करें तो छः महीने से लेकर बारह महीने तक के बच्चे को ढाई एम एल बी डी तथा एक साल से लेकर पाँच साल के बच्चे को दिन में दो बार पाँच एम एल देना होता है। सॉरी दोस्तों, मिस्टेक से ढाई एम एल लिखा गया है तो इसे पाँच एम एल ही समझिएगा। और फ्रेंड, अब बढ़ते हैं बच्चों के एंटीबायोटिक सिरप की तरफ।
फ्रेंड, इसमें आपको जो सिरप देखने को मिलता है वो होता है दोस्तों क्लेवेम सिरप। दोस्तों ये ड्राई सिरप होता है और ये एल्केम कंपनी के द्वारा बनाया जाने वाला सिरप है। इसके कॉम्पोजिशन के बारे में बात करें तो इसमें आपको एमॉक्सिसिलिन तथा पोटेशियम क्लेवुलनेट देखने को मिल जाता है। यूज़ के बारे में बात करें तो इसका इस्तेमाल आप बच्चों में ईयर इन्फेक्शन, चेस्ट इन्फेक्शन तथा टॉन्सिल्स में प्रयोग कर सकते हैं। यानी दोस्तों आपके बच्चे के किसी भी कान में संक्रमण हुआ हो या फिर उसके सीने में किसी प्रकार का संक्रमण हो या फिर बच्चे में टॉन्सिल्स वगैरह होता है जो वो हो गया हो, तो उस कंडीशन में आप इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। डोज के बारे में बात करें तो दोस्तों छः महीने से लेकर बारह महीने तक के बच्चों को ढाई एम एल बी डी ये लगातार पाँच दिन तक देना होता है तथा एक साल से लेकर पाँच साल के बच्चे को पाँच एम एल दिन में दो बार पाँच दिन तक देना चाहिए, जिससे बच्चे को बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलता है। दोस्तों एंटीबायोटिक कैटेगरी में हमारे पास जो नेक्स्ट सिरप है वह है जेनफ्लॉक्स सिरप। दोस्तों ये भी मैनकाइंड कंपनी के द्वारा बनाई जाने वाली सिरप होती है। इसके कॉम्पोजिशन के बारे में बात करें तो इसमें आपको ओफ्लॉक्सासिन देखने को मिल जाता है। अब इसके इस्तेमाल के बारे में बात करें दोस्तों, इसका इस्तेमाल आप लंग्स इन्फेक्शन, ईयर इन्फेक्शन तथा स्किन इन्फेक्शन, यानी दोस्तों आपके बच्चे के फेफड़ों में किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया हो या फिर उनके कान में इन्फेक्शन हो गया हो या तो किसी भी प्रकार के त्वचा का संक्रमण हो गया हो, तो उस कंडीशन में उस कंडीशन को ठीक करने के लिए आप जेनफ्लॉक्स सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों डोज के बारे में बात करें तो छः महीने से लेकर बारह महीने तक के बच्चे को ढाई एम एल बी डी तथा एक साल से लेकर पाँच साल के बच्चे को पाँच एम एल बी डी देना होता है। दोस्तों किसी भी सिरप का इस्तेमाल हम आपको स्वयं करने की सलाह नहीं देते, आप अपने डॉक्टर से संपर्क जरूर करें किसी प्रकार की बीमारी में। दोस्तों इसी कैटेगरी में नेक्स्ट सिरप हमारे पास है ए जी हंड्रेड एम जी। फ्रेंड ये भी बहुत ही फेमस सिरप है जो आपको हर मार्केट में बहुत ही आसानी से उपलब्ध हो सकता है। कंपोजिशन के बारे में बात करें दोस्तों ए जी के, तो इसमें आपको एजिथ्रोमाइसिन देखने को मिल जाता है। इसके यूज़ के बारे में बात करें यानी आप अपने बच्चे के किस बीमारी में इसका यूज़ कर सकते हैं, तो दोस्तों इसका भी यूज आप फेफड़ों के इन्फेक्शन यानी lungs infection, ear infection and skin infection में कर सकते हैं। दोस्तों डोज के बारे में बात करें तो छः महीने से लेकर बारह महीने तक के बच्चे को ढाई एम एल बी डी तथा एक साल से लेकर पाँच साल के बच्चे को पाँच एम एल ओ डी यानी दिन में एक बार देना होता है। तो दोस्तों आशा करता हूं कि इस वीडियो को देखकर आप सभी को बहुत ही अच्छा मेडिसिन का नॉलेज हुआ होगा। अगर आप सभी को वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक तथा चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए।